मा, कुछ समय पूर्व मुझे एक रहसिमय अनुभव हुआ अंतरिक्ष में एक विचित्र तिकोनाकार स्थान है जिसके निकट जाने के मेरे प्रयास को किसी देव्य मांतरिक शक्ती ने विफल कर दिया त्रिपूर त्रिपूर इसका आभास तो मुझे भी हुआ था कुट्र समस्त प्रहमान में ऐसा एक मात्र वही स्थान है पुट्र त्रिपूर मा स्वामी के तीन महान भक्तों के तीन पूर है त्रिपूर तुम वहाँ इसलिए प्रवेश नहीं कर सके पुट्र क्योंकि वो भ्रम्व देव के वर्दान से सुरक्षित हुआ कौन है ये शिव्भक्तमा और उन्हें क्या वर्दान प्राप्त है बुष्ट असुर सम्राट तार का सुर है त्रिपूर का कारण तुम्हारे भ्राता के हातों उसके वद्ध के पश्चात उसके तीनों पुत्रों ने मेरू परवत पर भीशन तपस्या कर ब्रम्व देव को प्रसन कियो कि दि bunun एकार कियो असुर दुफिस पसे करेंश घरकाक कि… कमलाक्षे अगणाम ब्रह्मदेव विद्धियन मालिव मैं तुम्हारी तपस्या से प्रसन्य हुआ ताड़का सुर्पुत्रों कहो क्या वर्दान चाहते हो तुम प्रमदेव हमने आपके लिए कठोर तब किया है वर्दान भी उसके अनुसार दीजे प्रिप्या हमें अमरत्तु का वर्दान दीजे अमरत्तु का वर्दान मैं तो क्या कोई नहीं दे सकता जो जीवित है उसकी रित्यू भी होगी यही स्रिष्टी का अटलमियम है जिसे कोई भंग नहीं कर सकता इसे लिए अमरत्तु के सिवाय जो इच्छा हो मांग लो अच्छा प्रमदेव ये भी उचित अमारे पिता असुर समराड तारक असुर की बृत्यू के पश्चात पूरे भ्रमाण में असुरों के लिए कोई भी स्थान सुरक्षित नहीं रहा चिपते चिपाते भै भीत होकर अपना जीवन वितीत कर रहे हैं एक ऐसा सुरक्षित स्थान हो जासुरों की सुरक्षा निश्चित जहाँ पर बिना अनुमती के देवता भी प्रवेश्णा करें हमें अंतरिक्ष में ऐसे तीन पूर दीजी एक जो स्वर्ण से बना दूसरा जो रजस सिंडर में थो और तीसरा जो लोग का हो हमारे ये तीनो पूर रमाण की सभी सुखसुदाओं से संपन हो और हमारे समान ही तरकॉन के आकार में मिले हो जिससे हम एक दूसरे पर दृष्टी रख सकें त्रिपूर के लाए जाने वाले ये हमारे तीनो पूर आपकी क्रपा से कभी कोई नष्ट ना कर सकें त्रिपूर तुम्हें आवश्य प्राप्त होंगे किन्टू जो उत्पन हुआ है वो नष्ट भी होगा अमरत्यू के समान त्रिपूर में सदा सुरक्षत रहने का वरदान मैं तुम्हें तुम्हें प्रदान नहीं कर सहता अच्छा मरमदेव ये भी उचित है तो कृपिया इतना कीजिए कि संसार के देवता स्वयम महादेव ही इस त्रिपूर को नश्ट कर सकते हैं और हमारा वद उनी के हातों उनके अत्रित किसी और के हातों नहीं शिनता मत करो क्राता हूं मैंने इस पर पूरा भिचार किया है हम महादेव की ऐसी भक्ति करेंगे ऐसा तप करेंगे कि द्रिपूर स्वयम शिव्ब भक्तिधाम भन जाये का और फिर महादेव हमारा या हमारे द्रिपूर का विनाष नहीं कर पाएग अमर होने का यही एक उपाया प्रमदेव इससे श्रिष्टी का कोई नियम भंग तो नहीं होता इसलिए यदि आग हमारे तब से प्रसन्न है तो कृप्या हमें यह वर्दान दीजिए तथास्तो वर्दान देने के बाद ब्रमदेव ने माया वीविद्या के ज्याता माया सुर्ट ताड का सुर्फ उत्रों की इच्छा अनुसा तीन पुरों का निर्मान करने का आदेशती फिर वो थीनों असुर भ्राता अपनी प्रजा के साथ वहाँ शिव भक्ती में लीन रहने लगे तो यही कारण था कि मुझे वहाँ शिव मंत्र सुनाई दे रहे थे और ग्रम्भ देव के वर्दान के कारण ही मैं वहाँ प्रवेश भी नहीं कर सका हाँ पुत किन्तो ताड़का सुर्फ त्रिपुरा सुर्फ कुछ भी अनुचित कर अपनी सुरक्षा पर आज क्यों आने देंगे इसका तो कोई कारण नहीं है मा जिनकी स्वभाव में खोट हो वो भक्ती भाव का कितना भी प्रदर्शन क्यों ना कर ले उनका अंतर तो टपट से ही भरा होता है क्योंकि जो हो रहा है वो सर्वथा अनुचित है और उसका स्त्रोथ अवशी त्रिपुर ही है मुझे प्रतीत हो रहा है मा कि वहां भक्ती का दिखावा एक भुलावा है और जिसके पीछे एक भेंकर सत्य छुपा है जो संसार पर संकट का रूप लेकर उजागर होने वाला है मुझे तो अभी भी आभास हो रहा है मा जैसे देवताओं और अन्य सभी चराचर जीवों का कोई बड़ा अहित होने वाला है जिसको समय रहते अत्यंत रोगना आवर्शक है माता गथम पूर्जी श्री गनेश उचित कह रहे है कि तो आहित होने वाला नहीं आपे तु हो रहा है यह जो कुछ भी हो रहा है यह किसी मात संकट से कम नहीं हम निश्टेज होते जा रहे है माती हमारी उर्जा और शक्ती प्रती परक्षीन होती जा रही है और यह सब क्यों और कैसे हो रहा है माता हमें ग्यात भी नहीं है और हमें तूर्ण विश्वास है माता जिस परकार बिगन हड़ता प्रत्य पूज गनेश ने प्रतियोगिता के समय समस्त बाधाओं से हमें दूर किया बही समस्ता से हमें मुक्ति दिलाएंगे इस संकट का स्त्रोथ कहा है? ये ग्यात है मुझे किन्तु संकट क्या है? और क्यों है? ये जानना अभी शेश है किन्तु आप चिंता मत के जी देवराजी धर्म का पालंग करने वाले के लिए यदि विग्न हरता हूँ मैं तो दुष्ट अधर्मियों के लिए विग्न करता भी तो हूँ मा, देवताओं की सहायता के लिए मुझे त्रिपूर में प्रवेश कर इस रहसे का भेदपता लगाने की अनुमती दीजिए जिससे मैं शिष्टी पर छाए इस संकट को दूर कर सकूँ किन्तु पूत्र त्रिपूरा सुर्तो अत्यन शक्तिशाली असुर है अपने पिता से भी अधिक बल्वान है वो वहाँ जाने से तो तुम भी संकट में पड़ सकते हैं मताब, आप चिंता मत किछें अभी श्रीव देश की सहायता के लिए उनके साथ जाएगे अवश्य आप भी चलते देगराज किन्टो जिस प्रकार से आपकी शक्ति खीन होई है उसे देखकर आपका वहाँ जाना उचित नहीं होगा और वैसे भी तृपूर में तो देखताओं का प्रवेश भी वर्जित है आपके वहाँ आने से उन्हें संदे होगा और वो सतर्क हो जाएंगे फिर हम उनके गुप्त भेट कभी नहीं जान पाएंगे इसलिए ये कार्य तो मुझे एकाकी ही करना होगा कि तु पुत्र तुम वहाँ कैसे प्रवेश करोगे उसकी चिंता आप मुझ पर छोड़ दीजे मा इस बार उनके आशुरी छलको बल से नहीं बुद्धी से भेदूंगा मैं उनके आरादी का पुत्र होने के कारण मुझे कोई शती पहुचाने की कलपना भी नहीं करेंगे वो मुशक जी मेरे साथ त्रिपूर की भीतर जाने के बाद ये आपका कार्य होगा कि आप छिपकर व्याद करें कि वहाँ क्या अनुचित धट रहा है छिपकर वहाँ गूमकर ये कार्य करने में तो मुझे बहुत आनन्द आएगा स्मरण रहे कि इस कार्य में आपको अत्यांत सावधान रहना होगा मुशक जी जी प्रभू मैं अत्यादेक सतर्क रहूंगा रुखिये मुशक जी उर्जा का कवच है यहाँ तो हम इसके भीतर कैसे जाएं प्रभू मुझे ग्यात है मुशक जी सौराष्ट्रे सोमनाथं चश्रीशैले मल्लिकार्जुनं उज्जेन्यां महाकाल्य मौमकारं परमेश्वरं केदारं हिम्वत प्रिष्ठे डाकियां भीम्शंकरं वारानस्यां चविश्वेशं त्रयंबकं गौतमी तटे वैद्यनाथं चिताभूमाँ नागेशं दारुकावने सेतू बंधेचरामेशं घुष्मेशं चशिवालये प्रभू महादेव की द्वादश नामावली का पाठ कर आपने प्रभावित कर दिया मुझे प्रतीत होता है कोई महान शिवभक्त शिवभक्त धाम त्रिफुर में प्रवेश चाहता है मैं मात्र शिवभक्त नहीं अपितु शिवप पुत्र गजानन गडेश हूं हर हर महादेव हर हर महादेव शिवभक्त पार्वती नंदन गजानन गडेश शिवभक्त धाम प्रिफुर नगरी में आपका हाद बित्स्वागत मेरे पिता के प्रती आपकी परम भक्ती की बड़ी ख्याती सुनी थी इसलिए जिग्या सवश स्वयम आपकी दर्शन करने चला आया आपको यहाँ पाकर तो हमें परम आनन्द कानुभव हुआ है प्रभु कृपा भीतर आकर हमें कृतार्थ कीजिए आई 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 आपका स्वागत है ठीक है चलिए मोशक जी अब जब मैं इनके पूर में प्रवेश कर ही चुका हूँ तो इनके सत्य को भी अवश्य ग्यात कर लूँगा ये तो मेरा अद्बूद स्वागत कर रहे है और यहां तो सभी भक्ति भाव में भी लीन है मुझे तो लगा था मैं भीतर आकर इनकी दिखावे की पीछे छुपे रहसी को जान लूँगा किन्तु यहां तो कुछ भी अनुचित दिखाई नहीं दे रहा अपितु सभी पूर्ण विधी विधान के साथ पूजा पाठ में लीन है यहां फिर मुझे वो आभास क्यों हुआ था पधारिये महादेपुत्र गनेश आपके पाओं को कोई कष्ट ना हो इसलिए इन तुष्टों की कोमन पंखडियों पर पाओं रखकर आगे बढ़िये प्रभू धन्यवाद क्रिपया आपके चरण को मल्द होने की अनुमती दीची यहां की वास्त्रुक्ता तो मेरी कल्पना की विपरीत है अनुपम भक्ती भाव है उनका किसी कपट का तो लेश मात्र चिन्व भी नहीं प्रभू अनुमती दीजिये भक्ती भाव से परिपूर्ण है यह किन्तु यह केवल इनका बाहरी आगरण है या इनका अंतर भी भक्ती भाव की निर्मल भाव से प्रकाशित है संभव है मोशक जी कोई कुछ क्यात हो जाए इनके हावभाव से तो कुछ भी ज्यात नहीं हो रहा है किन्टो फिर मुझे यहां किसी शड्यंत्र का आभाज क्यों हुआ आईए शिव पूत्र गणीश अपना आसन ग्रहण कीजी नहीं मैं इस स्थान पर स्थित नहीं हो सकता क्या हुआ प्रभू हमसे कोई भूल हुई क्या वो आसन शिवलिंग के आधार से उंचा है पुत्र का स्थान तो पिता के चर्णों में होता है उनसे उपर नहीं और वैसे ही प्रभू भक्त का स्थान तो सदा ही भगवान के चर्णों में होता है इनकी भक्ती में तो कोई दोष्टिखाई नहीं देता किन्तो फिर किसी कपट का आभास क्यों हो रहा है मुझे अब तो मूशक जी ही कुछ पता लगाए ये कैसी काले चाया मेरी और बड़ी आ रही है जय गनेश जय गनेश जय गनेश देवा माता जा पिपार्वति पिता महादेवा पुद्धिमान वही होते हैं जो बाहरी दिखावे पर विश्वास नहीं करते अपितु सत्य जानने का प्रयास करते हैं जय जो झाले विए